दोस्तो आपके सामने जो फ्लावर रखा हुआ है वाइट कलर का ये जो है नाइट फ्लावरिंग जैस्मिन है इसे प्राजक्ता या हरसिंगार सैफाली सिवली या बहुत सारे पारिजात ये सारे नाम है और ये बहुत ही खुबसूरत फ्लावर होते हैं इसमें बहुत ही अच कि आज मैं इस फ्लावर के बारे में नहीं मैं इसकी कटिंग लगाना सिखाने वाली हूं दोस्तो आप कोई भी cutting ला रहे हैं और जिसमें भी आपको जो stamp में छोटे-छोटे से dot दिखते हैं और बाद में यही जो है roots बन जाता है दोस्तो और आपको cutting जो है कम से कम pencil जितनी मोटी लानी है आप चाहे तो उससे थोड़ा और मोटा भी ला सकते हैं और थोड़ा healthy जो डा तक लेना है वैसे तो मैंने काफी cutting का जो है वीडियो शेयर है और आपको sharp cutter चाहिए इसके लिए तो आप जो है जहां से भी जो note दिख रहा है उससे थोड़ा सा एक इन जितना नीचे रखके 45 डिग्री एंगल पे ही काटना है आपको जितने भी cutting को काटना है दोस्तो अगर आपने मेरा चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है जब तक मैं यह cutting कर रही हूँ तो आप मेरा चैनल भी subscribe कर सकते क्योंकि यह जो इसका result जो आने वाला है cutting लगाने का वो 100% रहेगा और आप जो इसमें sit भी लगते हैं तो sit से भी इसको जो है प्लांट ग्रो कर सकते हैं यह जो पार आप तो यह बहुत बड़ा व्रक्ष भी बन जाता है tricky types का हो जाता है और बहुत जादा बड़ी तो 25-30 feet height भी हो जाती है लेकिन जो लोग पॉट में लगाएंगे वो तो time to time cutting वगरा करते रहते हैं तो उसे साब से इतना बड़ा हो नहीं पाता तो मैंने यह सारी cuttings जो है निकाल ली है दोस्तो अब इसको जो है अच्छी तरह से आप देख लीजिए पूरा सफाई वगरा अच्छे से करना है मतलब इसको बस हम stamp stamp ही रखेंगे कोई leaves वगरा मैं नहीं रखने वाली हूँ दोस्तो मैंने सारी cuttings जो है काट ली है और वो दिखने में कुछ इस तरह स अपको नीचे से जो है एक ना जिस तरह से convenCI वगिदा शीलते थे बच्पन में उस तरह से छीलना है और बाद में दोस्तो एकन जितना ही चीलना है और यह धियान रखना है कि जो नीचे का portion है वो नीचे और उपर का हिस्सा ओपर की और ही लगाए और दूसरी जो स्टी लेना है उसके लिए आपको 50-50 रेशियो रखना है 50% जो आपका नॉर्मल गार्डन सायल में 50% सेंड और यह आप देख सकते हैं यह सारा मैंने जो नीचे से भी पूरा साप कर लिया है अब दोस्तों जो दोस्तों आज का जो सीक्रेट है वो एपसम सॉल्ट है मैंगनेशियम स कलफेट है और यह इसको जो है पानी में एक लिटर पानी के अंदर हाफ टेबल स्पून जितना आपको एड़ करना है और इससे जो है आप किसी भी तरी की सिड्लिंग वगिरा कर रहे हैं उसमें भी इस पानी को डाल सकते हैं इस प्रे कर दीजिए उसके उपर या आप कटि करते हैं यानी से ग्रो हो जाएगा आपका प्लांट और डोस्ते आज का दूसरा जो चीज यूज्ड यूज कर रहे हम वह है है रूटिंग हॉर्मोन rooting hormone से जो आपके जो plant के जो roots वगरा है वो बहुत जल्दी से निकल आएगा और जल्दी से निकल आएगा तो आपका जो plant है वो बहुत ही अच्छे से grow होने लग जाएगा 10 दिन में तो cutting लग भी जाती है और leaves वगरा भी आने start हो जाते अगर आपने cutting सही से लगाई होगी तो या सही जगे पर रखा होगा तो दोस्तो कभी भी आप जो cutting लगा रहे तो उसी से ही आप जो होल वगरा मत किजिएगा आप दूसरे किसी भी खराब stick ले लीजिए या कुछ भी उससे आप जो होल कर लीजिए और आप एक pot अगर आपके pot का size बड़ा है तो ज़्यादा भी cutting लगा सकते हैं कि cutting को grow होने के लिए बहुत जगे की ज़रूरत नहीं होती है अब इसको जो है rooting hormone में dip कीजिए और जितना extra लगावर हैगा उसको आप जाड़ लीजिएगा और उसके बाद में जो है अपनी cutting को इसमें मिट्टी में कम से कम 2 इंच जितना या 2 इंच जितना भी आप soil के अंदर डाल सकते हैं और cutting जो है बार-बार हिलनी नहीं चाहिए cutting ना लगने के बहुत सारे कारण होते हैं उसमें हमारा ही fault होता है क्योंकि cutting लगाने के जो rule होते हैं वो हम लोग जो है follow नहीं करते हैं या कुछ न कुछ उसमें mistake हो जाती है तो हमारी cutting लगने ही पाती है दोस्तो जैसे भी आप cutting लगा है तो उसको च्छाओं में रखिए semi-said area में रखिए ऐसी जगे पे जहां direct दूप ना आए आपकी cutting हिलनी नहीं चाहिए आपने जो cutting लगाई है उसके जो नीचे से जो portion है वो 45 डिग्री एंगल पे cut होना चाहिए इन सारी चीजों को ध्यान रखिए और आपका जो soil है वो हमेशा जो है moisture रहना चाहिए अगर आपकी cutting सूख गई है या मिट्टी आपकी सूखी है तो नहीं लगेगी तो यह 10 दिन बात का वीडियो है और आप देखिए सारे जितने भी cutting है सब लगी है मेरे दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने जितने भी cutting लगाई थी वो बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो हुआ यह 10 दिन बात का वीडियो है मेरा और इसमें शायद कुछ एक seeds वगरा भी थे धनिया के तो वो भी निकल आये हैं इसके साथ साथ जो cutting है उसके साथ और आपको मैं प जो cutting पूरी तरह से अच्छी तरह से नहीं लगी है किसी भी cutting को अगर आप लगा रहे हैं तो अगर आप उसको छेड़ेंगे अभी 10 दिन बाद में तो वो cutting खराब हो जाएगी जब मैं 30 दिन बाद में इसको cutting को निकाल के दूसरे pot में set करूंगी तब मैं आपको जो है इसक इसनी भी जगी पर shoot निकल सकते हैं वहां से निकल रहे हैं दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसको like को share भी कर सकते हैं मेरे चैनल को subscribe अगर आपने नहीं किया है तो नीचे bell button पर press करना ना भूले और मेरे latest videos की notification अगर आप सबसे पहले जा आना चाहते हैं तो आपको bell button पर भी प्रेस करना पड़ेगा दोस्तों अगर आपको किसी भी तरह का gardening से सम्मंदित कोई और जानकरी चाहिए तो आप comment section में जाकर भी पूछ सकते हैं या मुझे instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं thank you for watching दोस्तों बाई